हमारी पार्टी जन्ता दल युनाइटेड भारती जन्ता पार्टी संसद्य दल के नेता आदर निये सुरी नरेंदर मोदी जी को भारत के प्रधान मंत्री पद के लिए समर्थन देती है और ये बहुती खुसी की बात है दस साल से ये प्रधान मंत्री हैं और फिर प्रधान मंत्री होने जा रहे हैं और इन्होंने पुरे देश की सेवा की अब पूरा भरोसा है कि जो कुछ भी बचा है अगली बार ये सब पूरा कर देंगे और जो भी हर राज्य का है और हम लोग पूरे तौर पर सब दिन इनके साथ रहेंगे और पूरे तौर पर जो कुछ भी है आज जिस तरह से भी ये करेंगे बहुत अच्छा है और आप जान लिजे कि कुछ लोग हम लोगो तो अब लगता है कि अगली बार जो आप आईएगा न तहीं से बार हम देखे हैं कि कुछ इधर उधर कुछ जीत गया है अगली बार सब हारेगा हम पूरा भरोसा है यह सब बिना मतलब का बात बोल बोल करके बिना मतलब का बात बोल बोल करके क्या किया है और यह सब कोई काम किया है उन लोग ने आज तक कोई काम नहीं किया देश की कोई सेवा नहीं किया लेकिन आपने इतनी सेवा किया है और उसके बाद इस तरह से हुआ है तब इस बार फिर जो मौका मिला है तब इस मौका के बाद आगे अब उन लोगों के लिए कोई गुंजाइस नहीं रहेगा वो सब खत्म है अब यहार आदेश बहुत आगे बढ़ेगा अब यहार वहार का भी तो सब काम होई जाएगा जो कुछ भी बचा हुआ है उसको ही करतेगे सबसे पुराना ही राका है तो इसलिए हम लोग तो पूरे तोर पर हर तरह से जो आप चाहिएगा उस काम के लिए हम लोग लगे रहे रहेंगे और बहुत अच्छा होगा आप जितने लोग साथ हुए हैं अब बहुत अच्छा है और सब लोग बहुत अच्छे ढंग से अपनी बात कर रहे हैं तो सब लोग ठीक हैं हम मिल करके सब लोग चलेंगे और हम लोग पूरा आपके साथ रहेंगे और आप पूरे थे बार को करने वाले हैं तो हम तो चाहते थे कि आजो हो जाता तो अच्छा था लेकिन आपके जब इच्छा है तो जब भी हो जितना तेजी से काम हो जाया तो बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा रहेगा अब इस बार हम लोगों का इससे बड़ी खुसी होगी और पूरे देश में इसका बहुत जादे फाइदा है, इधर उधर कोई करना चाहता, उसको कोई लाव नहीं है, तिसलिए मैं आपका अविनंदन करता हूँ, और आपके नित्रित में सब लोग काम करेंगे, सब लोग चलेंगे, इनी सब लोग के साथ, और आप सब लोग इतना खुसी है सब पार्टी के लोग, मैं उनका भी अविनंदन करता हूँ, और यही कहूँगा कि हम सब लोग इनके साथ रहेंगे, और एक साथ हो करके, जो कुछ भी करेंगे, इनकी बात को मानते हुए, हम लोग आगे चलेंगे, इनी सब लोग के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद करना ना भूलें